Ragi, जिसे हम Finger Millet भी कहते हैं, एक सुपर फूड है। इसे हमें अपने डाइट में किसी न किसी फॉर्म में ज़रूर से इंक्लूड करना चाहिए। तो चलिए आज हम बनाते हैं ragi यानी nachni k laddu. Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे ragi k laddu. तो चलिए हम recipe को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक पैन में मैंने थोड़ा सा घी लिया है और यहाँ पे मिक्स ड्राई फ्रूट लिया है मैंने। आप जो भी ड्राई फ्रूट आपकी चॉइस हो आप उस हिसाब से ले सकते हैं। और इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। इसे हमें हल्का सा रोस्ट करना है। तो यहाँ पे मैंने एक कप ड्राई फ्रूट्स का लिया है। तो ये रोस्ट हो गया है। अब इसी पैन में मैं आधा कप घी डालूंगी और इसके बाद इसमें हम दो कप ragi का आटा लेंगे। इसे हम अच्छी तरह से लो फ्लेम पर भून लेंगे। तो ragi को भुनने में आपको छः से आठ मिनट लगते हैं। तो आपको इस तरह से अच्छी तरह से इसे भून लेना है। आप जैसे जैसे इसे भूनते जाएंगे तो आप देखेंगे कि इसका कलर थोड़ा चेंज होने लगा है। तो ये देखिए हमारा आटा जो है लगभग भुन गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। अब इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो एक पैन लिया है मैंने, इसमें मैंने थोड़ा सा घी डाला है और यहाँ पे मैं ले रही हूँ half cup finely chopped dates. और ये dates को मैं थोड़ा भून लूँगी। इससे क्या होता है, घी में भूनने से dates थोड़ा सॉफ्टन हो जाता है। तो आप जब इसे मिक्सी में चलाएंगे तो ये बहुत अच्छी तरह से पिस जाएगी। तो ये देखिए date सॉफ्टन हो गई है। अब इसे आप निकाल के रख लें। अब क्या करेंगे हम, जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिया था ना, उसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे फाइन ग्राइंड ही किया है। आप चाहें तो दरदरा भी रख सकते हैं। तो अब इसे हम इसमें डाल देंगे ragi के फ्लावर के साथ। अब इसमें हम जो dates हमने पकाया था इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो इसमें मैंने थोड़ा सा ना ड्राई फ्रूट्स लगा रहने दिया है, इससे dates बहुत अच्छी तरह से पिस जाता है। तो ये देखिए आप dates कितनी अच्छी तरह से पिस गया है। अब इसे भी हम मिक्सचर में मिला देंगे।
अब एक अलग बर्तन में मैं थोड़ा सा घी लूँगी और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप से थोड़ा कम जैगरी। आप जैगरी पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे ताकि गुड़ हमारा जले ना, और इसे हम अच्छी तरह से पिघला लेंगे। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, हमें कोई तार की चाशनी नहीं चाहिए, बस इसे आपको अच्छी तरह से इतना पकाना है कि इसमें जो बबल्स है वो आने लगे। एक बार ये अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो जाए, इसमें बबल्स फॉर्म हो जाए। तो ये देखिए, आप देख रहे हैं बबल्स भी फॉर्म होने लगी है, तो हमारा गुड़ तैयार हो गया है। अब जो हमने मिक्सचर रखा था ना, उसे हम पहले अपने हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी जो जैगरी का सिरप है वो बहुत ही गर्म है, तो अभी उसे हम नहीं डालेंगे, पहले इसे हम मिक्स कर लेंगे, क्योंकि ये जो स्टिकी होता है ना हमारा जो dates है, तो वो फिर अच्छी तरह से मिक्स नहीं होगा, इसलिए पहले इसे आप मिक्स कर लें, उसके बाद इसमें आप जैगरी डालें। इसे आपको अच्छी तरह से मिक्स करना है। अब इसमें हम जो हमने जो जैगरी का सिरप बनाया था वो डाल देंगे। ये अभी बहुत ही गर्म है, तो आप इसे स्पैचुला से ही मिक्स करें, वरना आपके हाथों को लग सकती है। laddu बनाने के पहले इस मिक्सचर को आपको ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है, वरना ये हार्ड हो जाएगी। अब ये मिक्स करने के बाद अगर आपको लगे कि घी की मात्रा थोड़ी कम है, तो आप एक दो चम्मच ऊपर से घी डाल के मिक्स कर सकते हैं। देखिए, इसे अच्छी तरह से आपको पूरे को मिक्स करना है, उसके बाद आपको laddu बनाने हैं। तो आप थोड़ा सा हाथ में आप लेंगे और इसे इस तरह से आपको हाथों के बीच में रख के आपको इसके laddu बनाने हैं। इसको आपको राउंड बॉल जैसा शेप देना है। तो ये देखिए, तो इस तरह से ही हम सारे laddu बना लेंगे। तो ये देखिए laddu कितनी अच्छी बन गई है। तो ये हमने सारे laddu बना लिए हैं। आप इसे मिड मील स्नैक के रूप में खा सकते हैं, आप बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं इसे। ये बहुत ही healthy होती है, calcium iron से भरपूर होती है और एक सुपर फूड है, बहुत ही अच्छा होता है। मानसून ग्रेन है ये नाचनी, तो आप मानसून में इसे ज़रूर से खाएं, ये बहुत ही healthy है। तो आई होप आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो एक बार मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा and keep watching for more such recipes.
तो आप चलिए जल्दी से बना लीजिए इस रेसिपी को और मिलते हैं हम एक नई रेसिपी के साथ। और इस तरह से आप इसे एयर टाइट डब्बे में भी स्टोर करके रख सकते हैं। ये सप्ताह दो सप्ताह आराम से रहेगी। तो thanks for watching, bye bye for now.